सो नमस्कार दोस्तों, Dc Mobilesolution में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और एक समस्या सभी टेक्नीशियन के साथ रहती है कि कोई एमआई का सेट आता है तो वो FASTBOOT to EDL किस तरीके से करे, क्योंकि कस्टमर इस चीज़ से सेटिस्फाई नहीं हो पाता है कि भाई उसका सेट खोलना पड़ेगा और EDL करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आज इसका मैं सॉल्यूशन आपको बताने वाला हूँ और किस तरीके से आप, आप जो है कोई भी Xiaomi का फ़ोन जो है FASTBOOT to EDL कर सकते हैं। और तो और उसमें जो है आप जो M I assistant mode, assistant mode होता है, यानी कि रिकवरी मोड होता है, उसमें भी आप FRP easily कर सकते हैं। टूल कौन सा है वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चैनल पर नए हो भैया सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा दो ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो यहाँ पे जो हमें टूल डाउनलोड करना है वो है, देखो मैं पहले वेबसाइट आपको दिखा देता हूँ और वेबसाइट पे आप जाके करना चाहें वेबसाइट पे जाके कर सकते हैं। और देखो आपको लिखना है Xiaomi professional tool, ठीक है। अभी तुरंत मत जाना इस वेबसाइट पे, पहले इस वीडियो को देख लो ताकि आपको कुछ चीज़ें समझ में आए। थोड़ा आज ठंड वंड ज़्यादा है तो इस वजह से ही मैंने लगाया हुआ है। आज बहुत ठंड है, आज बारिश भी पड़ी है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखते हैं, देखो ये वेबसाइट है। परचेज लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्योंकि इसमें जो है हमें क्रेडिट से काम करना होता है और क्रेडिट बिल्कुल जैसे मैं बताऊंगा आपको कितने क्रेडिट लगते हैं, ठीक है। इसका क्रेडिट से काम करना होता है और बाकी टूल और बाकी सारी चीज़ें जो हैं इसकी फ्री हैं, ठीक है। तो ये दोनों देखो अभी आपने देखा, ये दोनों डाउनलोड Xiaomi Pro Tool और डाउनलोड लिब USB ड्राइवर, ये दोनों चीज़ें आपको इंस्टॉल करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले जो है हमें लिब USB driver install करना है, उसके बाद जो है हमें सेटअप को इंस्टॉल करना है। टूल का इंटरफेस मैं आपको दिखाऊंगा टूल, ठीक है। तो वीडियो में बने रहो अभी आप, ठीक है। यहाँ पे हमें क्लिक करना है, ये सारे जो ड्राइवर्स हैं हमें एक एक करके इंस्टॉल करने पड़ेंगे, ठीक है। इस तरीके से देखिए, ये करा, इस पर क्लिक किया, ये करा, ठीक है। इस तरीके से जो सारे ये ड्राइवर इंस्टॉल होंगे। तो यहाँ पे ये सारे सेटअप हमने कर लिए हैं और जो भी ड्राइवर लिब USB ड्राइवर थे वो सारे के सारे इंस्टॉल कर लिए हैं। इसको बैक करते हैं, ठीक है। तो अब इसको फिर से बैक करते हैं और अब इसको जो है, अ, Xiaomi Pro Tool को उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। मैं इस टूल के बारे में सारी चीज़ें आपको बताऊंगा, किस तरीके से आपको इस टूल में क्या-क्या मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे टूल ओपन होने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके का दिखता है। अब इसमें हमें सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होता है। रजिस्ट्रेशन का कोई भी चार्ज नहीं लगता, रजिस्ट्रेशन जो होता है वो लाइफ टाइम बिल्कुल फ्री रहता है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिंपल आपको ईमेल आईडी डालनी है, जो भी आपकी ईमेल आईडी हो, ठीक है, सिंपल यहाँ से आपको सिंपल पासवर्ड डालना है। सिंपल पासवर्ड से मेरा मतलब है कि आसानी से पासवर्ड डालना है, कोई भी आप डाल सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और बाकी का आप जो भी डालना चाहें वो डाल सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे हमें करना क्या है कि यहाँ हमें रजिस्टर पे टिक करना है। ठीक है, रजिस्टर पे टिक करा। अब यहाँ पे हमें अपना नाम डालना है, तो मेरा नाम है जितेंद्र, आपका जो नाम हो आप वो डाल सकते हैं। ठीक है, ओके करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे होगा कि योर रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली। अब यहाँ पे सिंपल लॉगिन पे टिक करना है और लॉगिन करने के बाद देखेंगे हम कि इसमें एम आई सर्वर वन पे वन क्रेडिट लग रहा है, एम आई सर्वर टू पे फाइव क्रेडिट लग रहा है, ऑथ पे जो कि बीरोम ऑथ होता है मीडियाटेक के फ़ोन को करने के लिए, उसमें एक क्रेडिट लग रहा है। FASTBOOT to EDL आपको एक क्रेडिट लग रहा है, रिकवरी में एफआरपी में एक क्रेडिट लग रहा है और सारी सर्विसें ऑनलाइन हैं। अभी सारी सर्विस आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, जिस पे भी स्टेटस ऑफलाइन होगा तो वो सर्विस काम उस समय नहीं कर रही होगी, बाकी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो सारी सर्विस ऑनलाइन है। ठीक है, और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये जो जेनरिक वाले ऑप्शन है आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, और ये Xiaomi MediaTek स्पेशल है, इसमें आपको क्रेडिट लगेगा स्पेशल ऑफर में। और यहाँ पे Xiaomi server special operation है, इसमें भी आपका लगेगा। एम आई असिस्टेंट मोड यानी रिकवरी मोड में आप सिंपल एफ आर पी कर सकते हैं किसी भी Xiaomi phone का। आपको फ़ोन खोलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। फ़ोन Xiaomi असिस्टेंट मोड में जैसा कि आपको पता है, वॉल्यूम अप और पावर की दबा के चला जाता है। ठीक है, तो वहाँ पे रिकवरी में ले जाके और उसको आप कर सकते हैं। और reboot Xiaomi fast boot to EDL, fast boot से EDL में ले जाने के लिए यहाँ पे आपको ये करना है और Xiaomi का स्पेशल सर्वर ऑपरेशन टिक कर देना है। ठीक है, तो ये सारे ऑप्शन आप इसमें कर सकते हैं। यहाँ पे Xiaomi पर फर्मवेयर फ्लैशर होता है और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ से आप फ्लैश कर सकते हैं Xiaomi फर्मवेयर डाउनलोड। ये वाला जो ऑप्शन है ना, ये भी बहुत दमदार है। इसमें आपको कोई भी, आपका कोई एम आई का फ़ोन है, ठीक है, तो यहाँ पे एम आई नोट टेन पे जाएंगे, देखिए ये आ गई एम आई नोट टेन। अब यहाँ पे सिंपल हमें स्टार्ट कर देना है और यहाँ देखेंगे हमारी जो है डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो इस तरीके से हम डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ डाउनलोड स्पीड भी जो है बहुत अच्छी आती है और आप इजीली जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये दोस्तों, इसके अगर क्रेडिट आपको परचेज़ करने हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ पे हमारी वेबसाइट का लिंक मिलेगा, हमारा व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, वहाँ से आके ईजिली परचेज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो यही था इस टूल में और मेरे पास अभी कोई मॉडल है नहीं तो मैं आपको करके दिखा नहीं सकता। और आगे आने वाले समय में कोई जैसे मेरे पास कोई एम आई का सेट आता है तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे FASTBOOT to EDL जाता है, कैसे एम आई असिस्टेंट में और एफ आर पी कर सकते हैं। सारे ही एम आई के फ़ोन होते हैं, हंड्रेड परसेंट वर्किंग में। मेरा टेस्टेड टूल है, आप जाके ईजिली इसको डाउनलोड इंस्टॉल करिए और यूज़ करिए। ठीक है, फिर मिलते हैं दोस्तों किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।